यहां तक बात है मद्धे प्रदेश के मुख्य मंत्री की तो उन्हें तो अपने अंदर जाकना चाहिए कि उनके यहां क्या हो रहा है और किस तरह से अत्याचार हो रहा है दलित समाज पर शूशिट समाज पर और उसी प्रकार से अगर हम बात करते हैं हर्याना की तो हर्याना म आपको याद होगी वो घटना जब पंचकुला में गोली बारी हूई एसा तो हमने पहले कभी सुना ही नहीं था और पिर नूम की घटना और बान! ये बात Congress कह रही है कि यहां पर हिंसा होती नहीं थी जितनी हिंसा देखी जा रही है इसके बावजूद मैं आप से सवाल कुछ और पूछ रही हूँ क्या राक्षस और राक्षसी प्रवरती जनता को बताना इस बयान के साथ Congress Party है रंदीप सुर्जवाला ने सही कहा मैं इसी बात पर आ रही हूँ क्योंकि page number 181 bunch of thoughts गोलवालकर जी ने जो लिका है उसमें कहा है कि गुरगाओं जो है वहाँ पर कितने लोग एक समुदाय के आ गए है इसलिए जब आप उस परिपेक्ष में देखते हैं तो जब हम लोगों की बात करते हैं तो आज तो भारती ज लोगों को प्रतारित करेंगे तो उनकी प्रव्रिति क्या होजी इस बात को जनता जानती हैं और मान भी रही है लेकिन अगर आप हर्याना के मुख्य मंत्री की बात करते हैं तो हर्याना के मुख्य मंत्री ने नू की घतना पर बिल्कुल साफ कह दिया था को उनको कोई उसमें मोनु माने सर का रोल नहीं दिखता वो एक टीवी चैनल पर आजाता यह असुर प्रव्रिति नहीं है तो क्या है अगर जनता जनार्दन है तो जनता का संरक्षन यानि के रही पुझे वाले